हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हिंदी मीडियम की इस number one channel SHUBHAM CLASSES में। जैसा कि जानते हैं, मेरा नाम सुनील चौधरी है। आपके कहे अनुसार आज हम लॉन्ग क्वेश्चन की तैयारी में लगे हैं और उम्मीद करते हैं इसके साथ हम लोग अपने आने वाले जितने भी एग्जाम होंगे, जैसे कुछ लोग बच्चों का कहना था सर हम लोग का प्री बोर्ड जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, कुछ ऐसा पढ़ाइए कि हम लोग के प्री बोर्ड में 100% आ जाए। तो बिल्कुल बच्चों आप लोग कहीं मत जाइए, आप लोग बिल्कुल सही जगह आए हैं। आपकी जो बैच है वो जीरो से हीरो। तो आज की क्लास में हम आपको लगभग 30 से 40 क्वेश्चन के लॉन्ग क्वेश्चन के संग्रह है जो हमने आप जो जितने भी आपके चैप्टर्स हैं उनसे निकाले हैं और 100% ये आपको 20 मार्क्स आपके एग्जाम में दिला के जाएंगे। तो बिल्कुल कहीं मत जाइए, हो जाइए तैयार, वीडियो को पूरा देखिए। जिन बच्चों की कहानी ये रहती है कि सर मुझे बिल्कुल नहीं समझ में आया chemistry, सर हमें अब तक कुछ नहीं समझ में आया, हम कैसे पढ़े, तो उन बच्चों के लिए बेटा बिल्कुल एकदम आसान तरीका है। अगर आप इस तरीकों को समझेंगे तो 100% आपके मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे। साथ ही साथ बिल्कुल बेसिक से लेके चलेंगे, जैसा कि आपका डिमांड होता है सर chemistry मुझे समझ में नहीं आती या chemistry में बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, तो बिल्कुल बच्चों आप लोग घबराइए नहीं, बिल्कुल आराम से स्लोली स्लोली आप इस चीज को समझिए। हर एक एक क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन और उसके साथ साथ आने वाले board exam में कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे उनके पैटर्न। साथ ही साथ ये 30 से 40 क्वेश्चन का संग्रह है जो अलग-अलग पार्ट की वीडियो में होगा और आज का हम लोग का लॉन्ग क्वेश्चन का होगा पार्ट 1। अगर हम इस पार्ट 1 की बात करें तो आपको बता दें कि आपके board exam में जो क्वेश्चन बनेंगे वो सबसे ज्यादा पॉपुलर क्वेश्चन होते हैं। आइए हम उन क्वेश्चन को लें। जल्दी से आप लोग बेटा कॉपी पेन निकाल लीजिए, क्वेश्चन को लिखते चलिए, आंसर को लिखते चलिए। क्वेश्चन का पैटर्न देखिए क्या है। Most important long questions, question number 1 क्या कह रहा है भाई क्वेश्चन नंबर 1, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर, देखिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर आवर्त सारणी में स्थिति बताइए, किसकी, नाइट्रोजन की, ऑक्सीजन की, हैलोजन और शून्य वर्ग के तत्वों की स्थिति की विवेचना कीजिए। देखिए हमने अपने लॉन्ग क्वेश्चन में सबसे पहले पीपीटी में 5 क्वेश्चन को लिया है। इन पांचों क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन और आंसर के साथ आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करेंगे। उम्मीद करते हैं हमारे जितने भी बच्चे वॉच कर रहे हैं वो 100% समझ में आए और साथ ही साथ आप लाइक्स जरूर करिएगा, क्योंकि जितनी ज्यादा लाइक्स करेंगे उतनी ज्यादा क्लियर होगा, उतनी ज्यादा हम लोग आगे बढ़ेंगे। आज की क्लास का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर आवर्त सारणी में नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, हैलोजन और शून्य वर्ग के तत्वों की स्थिति की विवेचना करिए। चलिए भाई हम लोग बात करेंगे सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1, क्या है? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर किसकी? नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, हैलोजन और शून्य वर्ग। अब जैसा ही ये वर्ग आता है, एक मन में एक छोटी सी फीलिंग आती है, क्या? पी ब्लॉक। अब हम लोग अच्छे से याद किए हैं कि आवर्त सारणी को चार ब्लॉकों में बांटा गया। जैसा कि अगर आप आवर्त सारणी का फ्लो चार्ट देखें तो लगभग कुछ ऐसा होता है। इसमें जो ये होता है, ये एस ब्लॉक, ये डी ब्लॉक, ये पी ब्लॉक और ये एफ ब्लॉक। तो हमसे कह रहा है कि जो पी ब्लॉक है, पी ब्लॉक याद आते ही फंडा क्या आना चाहिए? तेरह से अट्ठारह वर्ग। अब मेरे बच्चे बहुत अच्छे से जानते हैं कि अगर हम नाइट्रोजन वर्ग की बात करें तो नाइट्रोजन वर्ग स्टार्ट होता है वर्ग नंबर पंद्रह, है ना, आगे सोलह, सत्रह और अट्ठारह। हम लोग बचपन से पढ़े हैं कि आवर्त सारणी में आवर्त की संख्या होती है सात और वर्ग की संख्या होती है अट्ठारह। और हमारे पी ब्लॉक में जो हम लोग को क्वेश्चन दिए गए हैं वो पंद्रह से अट्ठारह वर्ग के तत्वों की स्थिति बतानी। जैसा कि कॉन्सेप्ट है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो मेरे बच्चों को याद होगा कि अगर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की बात करते थे तो बीच में जो होता था वो होता था नाभिक, जिसमें मोस्टली न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते थे। उसके बाहर के, एल, एम और एन कक्षाएँ होती थी। अब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में दो चीजें आती हैं, एक आता है फंडा नंबर वन कैलामेन के द्वारा, दूसरा आता है फंडा नंबर टू एसपीडीएफ के द्वारा। जैसे ही एसपीडीएफ आता है तुरंत याद आता है आफबाऊ का नियम। अब जब हम लोग आफबाऊ का नियम पढ़े तो हम लोग रूल को क्या लिखा, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D ten. ये एक से तीस तक के तत्वों का क्या है बच्चों, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। अब इन्हीं के आधार पर हमें बांटना है वर्ग नंबर पंद्रह को। अगर हम बात करें वर्ग नंबर पंद्रह की, तो सबसे पहला जो वर्ग आता है वो आता है पंद्रह, जिसे नाइकोजेन के नाम से जानते हैं। अगर कोई मेरा बच्चा इंग्लिश वाला देख रहा है तो आप याद रखिएगा, इसे पी से स्टार्ट करेंगे, पी साइलेंट होता है, जिसे नाइकोजेन या नाइट्रोजन परिवार के नाम से जानते हैं। अब हम लोगों ने याद रखा था कि जब नाइकोजेन की बात होती है तो उसमें तत्वों को प्रदर्शित करने के लिए हम लोगों ने एक छोटा सा फंडा याद किया कि इनमें कौन-कौन से तत्व आएंगे। तो एक फंडा था न्यूज पेपर आज सब बिक गए। News N nitrogen, paper P, आज आर्सेनिक, सब एंटीमनी, बिक गए बिस्मथ। याद कर लो, बदल जाएगी आपकी किस्मत। अब जैसा कि नाइट्रोजन है तो नाइट्रोजन का कॉन्फ़िगरेशन किया गया तो आया दो और पांच। पांच मतलब पंद्रह वर्ग, जैसा कि आप देख रहे हैं वर्ग नंबर पंद्रह है। और आवर्त सारणी में ये आए हमारे दो, मतलब आवर्त हो गई हमारी क्या, दो, यहां तीन, यहां चार, यहां पांच, यहां छह, नीचे हो गए तो सात। आवर्त की संख्या होगी कितनी, सात, वर्ग की संख्या कितनी, अट्ठारह। उसी तरह अगर हम बात करें वर्ग नंबर सोलह की, तो वर्ग सोलह क्या कह रहा है, वर्ग सोलह कह रहा है हम लोग को चाल्कोजन या कैल्कोजन, जिस।
दोस्तों अगर आप एक स्टूडेंट हो तो आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है। ये व्हाट्सअप नंबर आप ध्यान से देख लो, 8400400400, इसको अपने व्हाट्सअप पे सेव कर लो, क्योंकि आप जब भी पढ़ाई करते हो तो आपको डाउट आता है मैथ, फिजिक्स, chemistry, बायोलॉजी, तो अब आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको जब आप पढ़ रहे हो जो भी क्वेश्चन आपका फंस रहा है, सबसे पहले ये नंबर आप सेव कर लो। सेव करने के बाद जो भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है, उस क्वेश्चन का अच्छे से फोटो खींचो, फिर जो भी क्वेश्चन आपको चाहिए उसे अच्छे से crop कर लो, ठीक है। जैसे ही crop करके आप इसका फोटो इस व्हाट्सएप पे भेजोगे, आपको तुरंत Video Solution आपका बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। अगर आप Class 6 से 12 तक स्टूडेंट हो, IIT-JEE या NEET की तैयारी करो, या फिर आप CBSE, UP Bihar Maharashtra किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट हो तो आपको जिस भी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम आ रहा है उसका फोटो सिर्फ आपको भेजना है, आपको तुरंत उसका Video Solution मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड किया है, आज ही आप इस नंबर को सेव कर लो ताकि जब भी आप पढ़ाई करो, क्योंकि अभी board exam तो नज़दीक है, आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो तो जो भी प्रॉब्लम आएगा आप बिल्कुल फ्री में उस सॉल्यूशन का आंसर पा सकोगे। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर सेव करो और अपने Doubt को पूछो।
जिसका फंडा था आंटी को सोनू ने सीटी मारी पो। क्या हो गया भाई? Aunty oxygen, Sonu sulphur, C T selenium, T tellurium, P O polonium. फिर से आवर्त तीन चार पांच छह, बात हुई वर्ग सोलह। वर्ग सोलह की बात करें तो बच्चों इसे कहते हैं हैलोजन। हैलोजन याद आते ही क्या याद आता है? Fluoro, chloro, bromo, iodo, एस्टी। Fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. और लास्ट है हमारा वर्ग नंबर 18, जिसे अक्रिय गैसें कहते हैं। अक्रिय गैसों को याद करने के लिए हम लोगों ने याद रखा था क्या? हे नानी आराम कर जिंदा रहेगी। Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. अब ट्रिक के अकॉर्डिंग हमसे कभी-कभी एग्जाम में पूछ लेता है एटॉमिक नंबर, तो ये सेवन पे सेवन, अब याद रखिए इसी के बेस पे हम लोग जोड़ेंगे। जब कैलमेन करते थे तो के कक्षा में दो, एल में आठ, एम में अट्ठारह और एन में बत्तीस, ऐसी चीजें याद आ रही है। इन्हीं के आधार पर हम लोग जोड़ते थे, तो सात में आठ जोड़ दिया तो कितना हो गया पंद्रह। अब पंद्रह में अट्ठारह जोड़ दो तो कितना हो गया बच्चा तैंतीस, तैंतीस में अट्ठारह जोड़ दो कितना हो गया इक्यावन, इक्यावन में बत्तीस जोड़ दो कितना हो गया तिरासी। ये इनके एटॉमिक नंबर। वैसे ही आठ, सोलह, चौंतीस, बावन और चौरासी, ये इसका एटॉमिक नंबर। सेम नौ, सत्रह, पैंतीस, तिरपन, पचासी। ये दो, दस, अठारह, छत्तीस, चौवन, छियासी। ये हो गया हमारे पहले का आंसर। आप स्क्रीनशॉट खींच लीजिए या तो इसको लिख लीजिए, अगर कोई डाउट्स है तो मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में या टेलीग्राम पे। फास्ट, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा। फास्ट फास्ट, जल्दी बेटा जल्दी। चलिए मान के चलते यहां तक हो गया होगा। ये हमारे क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है। अब हम लोग चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टू पे। देखिए अगर क्वेश्चन नंबर टू की बात करें तो क्वेश्चन नंबर टू हमसे क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर टू हमसे कह रहा है, जल्दी, क्वेश्चन नंबर टू की बात करें तो क्वेश्चन नंबर टू कह रहा था अमोनिया विधि के अनुसार, किसके? अमोनिया विधि के अनुसार हमें क्या करना है? निर्माण। क्वेश्चन नंबर टू, प्रयोगशाला में अमोनिया का निर्माण। ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप देखोगे हर Board Exams में ये पॉपुलर क्वेश्चन आता है। जैसे ही अमोनिया का नाम आता है तुरंत याद आता है क्या? हैबर विधि। सबसे पॉपुलर यही क्वेश्चन बनता है अमोनिया के केस में, क्या? हैबर विधि द्वारा अमोनिया का निर्माण करिए। अब जैसे ही अमोनिया का नाम आता है तुरंत हम लोग को याद आता है उसका फॉर्मूला NH3। बताइए बात पकड़ में आ रही है? अगर हमसे क्वेश्चन में हैबर विधि नहीं पूछा और विधियां कहे तो दो विधियां और हैं, हम इसको क्या करते हैं, दोनों विधियों की बात कर लेते हैं। सबसे पहले स्टेप नंबर वन की बात कर लेते हैं, जिसमें हम बात करेंगे प्रयोगशाला की।
आपको एग्जाम में जो याद रहे। और दूसरा स्टेप नंबर टू याद कर लेते हैं, मतलब कौन? हैबर विधि की। इस तरह हम लोग दोनों विधियों द्वारा आपको लिखवा देंगे। आप मेरे बच्चे जो भी एग्जाम में याद हो वो लिख दीजिएगा, जैसा कि क्वेश्चन का मतलब होगा। अगर हम बात करेंगे प्रयोगशाला विधि की, तो फंडा क्या कहता है? फंडा ये कहता है कि यदि अमोनियम क्लोराइड, क्या NH4Cl, जिसे कहते हैं नौसादर, नौसादर पर बुझा हुआ चूना, मतलब CaOH का होल ट्वाइस, जिसको कहते हैं क्या? बुझा चूना, से क्रिया कराते हैं तो क्या बनता है? लवण CaCl2, जल और अमोनिया गैस प्राप्त होती है। ठीक है, और क्या प्राप्त होती है भाई? अमोनिया गैस प्राप्त होती है। अगर यही क्वेश्चन हमसे हैबर विधि में पूछे तो फंडा क्या कह रहे हैं? देखिए दोनों एक जगह लिख रहे हैं कि आपको ये चीजें अच्छे से याद हो जाए। अगर हैबर विधि में बोला गया तो कहा गया नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की क्रिया कराई जाए तो अमोनिया गैस प्राप्त होती है। बैलेंस करने के लिए यहां दो लगा दिया तो यहां तीन हो गया। इससे एक बात का सेंस निकलता है कि एक भाग होना चाहिए नाइट्रोजन और लगभग तीन भाग होना चाहिए क्या? हाइड्रोजन। तभी निर्माण होगा किसका? अमोनिया गैस का। अब इसमें क्वेश्चन ये भी बनता है कि इसमें उत्प्रेरक क्या होते हैं? तो उत्प्रेरक होते हैं दो, Fe और MO। जहां Fe जो है इसे कहते हैं धनात्मक उत्प्रेरक और MO जो है इसको कहते हैं मॉलिब्डेनम। यह मुख्य रूप से कहलाता है हमारा उत्प्रेरक वर्धक। बताइए बच्चा, इसको कॉपी करिए, क्या है? उत्प्रेरक वर्धक। सवाल यह है कि प्रयोगशाला विधि में अमोनिया गैस के निर्माण की सचित्र वर्णन करिए। तो जब भी बात आएगी बच्चों सचित्र वर्णन की, तो हम चित्र आपको बोर्ड पे बना रहे हैं, आप बिल्कुल उसी के अनुसार याद कर लीजिए। हंड्रेड परसेंट आपके board exam में आपके मार्क्स बहुत अच्छे आएंगे।
ठीक है, हमसे क्या कहा, अमोनिया विधि का निर्माण कराना है। तो निर्माण कराने के लिए हमें कुछ ना कुछ उपकरण चाहिए। उपकरण उस सामान को कहते हैं जो मुख्य रूप से प्रयुक्त की जाती है। तो सबसे पहले लिखिए, एक गोल पेंदी का फ्लास्क ले, एक गोल पेंदी का फ्लास्क लें। चलिए भाई, अगर हमसे क्वेश्चन में कह रहे हैं गोल पेंदी का फ्लास्क लें, तो हम क्या करते हैं, एक गोल पेंदी का फ्लास्क ले लेते हैं। बताइए, ले लिया। आगे चलिए, एवं एक छिद्र वाले कार के द्वारा निकास नली लगा देते हैं। ध्यान दीजिए, क्वेश्चन की मीनिंग कह रहा है कि इस पे एक छिद्र वाला कार्क लीजिए और इसमें क्या करिए, निकास नली लगा दीजिए। देखिए ध्यान से, निकास नली लगा दिए। अब ये अपने आप हवा में तो रहेगा नहीं, इसको कसेंगे कहां, स्टैंड पे। तो हम क्या करते हैं, स्टैंड पे इसको हम कस देते हैं। आप लोग अच्छा बनाइएगा। और यहां पे तार की जाली लगा देते हैं। बोलिए, क्या ये बात पकड़ में आ गई? नीचे क्या करते हैं, एक छोटा सा बर्नर लगा देते हैं, जिससे ये क्या होगा, आसानी से जो है हम गर्म कर सकते हैं। यहां पे नोजल लगा देंगे जिसके द्वारा हम उसको घटा बढ़ा सकते हैं। ओके, तो क्या है, सर्वप्रथम एक गोल पेंदी का फ्लास्क एवं एक छिद्र वाले कारक के द्वारा निकास नली को क्या कर देंगे, लगा देंगे। उपकरण को स्टैंड में कसकर निकास नली का एक सिरा फ्लास्क में तथा दूसरा सिरा जिस लाइम टावर लाइम टावर में लगा देते हैं। अब देखिए, एक सिरा कह रहा है निकास नली और जो दूसरा सिरा है उसको हम ले जाएँगे कहां, लाइम टावर में। तो नीचे एक टावर बनाते हैं, यही हमारा क्या है, लाइम टावर कहलाएगा। और आप याद रखिएगा बच्चों, जो लाइम टावर है उसमें हम लोग भर देंगे क्या, CaO। ध्यान से देखिए, एकदम समझ में आएगा आपको। चित्र अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा। ऊपर हम बना लेते हैं गैस जार, ये गैस जार उल्टा है और इसी में हम लाएंगे अपनी पाइप को। ये अपने आप हवा में तो रहेगा नहीं, इसीलिए इसको हम क्या कर देंगे, स्टैंड से कस देंगे। ये हमारा गैस जार है, ये हमारा स्टैंड है, ये हमारा लाइम टावर है। इसमें हम क्या करते हैं, दो चीजों का मिश्रण भर देते हैं, NH4Cl और CaOH का होल ट्वाइस। ये हमारा बर्नर है, ये हमारा फ्लास्क है, ये हमारी निकास नली है। अगर बच्चों Board Exams में आप ये सारी चीजें लिखेंगे तो एग्जामिनर समझेगा कि बच्चे को बहुत अच्छे से याद है, बच्चा बहुत अच्छा है जो चीजों को याद करके लिखा है। ये तार की जाली। अब इन्हीं की सहायता से विधि आप लिखें। विधि क्या कह रहा है? विधि हमसे कह रहा है कि एक सर्वप्रथम एक गोल पेंदी का फ्लास्क लेकर एक छिद्र वाला कार्क लगाकर निकास नली का एक सिरा फ्लास्क में तथा दूसरा सिरा लाइम टावर में लगा देते हैं।
फ्लास्क में NH4Cl और बुझा चूने का मिश्रण लेकर धीरे धीरे गर्म करते हैं तो वाष्पित गैसें लाइम टावर में अवशोषित होकर उल्टे गैस जार में एकत्रित हो जाती है। बताइए, क्या इस लाइन में कोई दिक्कत है? जल्दी से कॉपी कर लीजिए, अगर कोई डाउट्स है तो मुझे ज़रूर बताइए। जितनी जल्दी करेंगे उतनी जल्दी क्लियर होगा, उतनी जल्दी हम लोग आएँगे। फास्ट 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 आ रहा है समझ बेटा? आगे चले। चलिए हम आगे बढ़ते हैं ना। इसके बाद हम लोग बात करेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक की। देखिए, सबसे पहले बात कर रहे थे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर आवर्त सारणी में नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, हैलोजन। दूसरा था अमोनिया गैस के निर्माण की विधि। अब तीसरा कह रहे हैं नाइट्रिक अम्ल की कुछ विधियाँ, जैसे ओस्टवाल्ड विधि, बकलैंड या आइड विधि का सचित्र वर्णन कीजिए। बेटा ध्यान दीजिए, हमसे क्वेश्चन में कह रहा है कि नाइट्रिक अम्ल, तो बेटा जैसे ही अगर हम बात करें नाइट्रिक अम्ल की तो हम लोग को याद आता है नाइट्रिक अम्ल का फॉर्मूला जो है वो होता है HNO3। ये हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है। और जैसे ही हम नाइट्रिक अम्ल की बात करते हैं तो दो विधियां याद आती हैं। एक आती है ओस्टवाल्ड विधि और जो दूसरी याद आती है जिसे कहते हैं, किस नाम से जानते हैं? दूसरी विधि को किस नाम से जानते हैं भाई? दूसरी विधि को हम लोग जानते हैं बकलैंड या आइड विधि। देख लीजिए, अब हमसे कह रहे हैं कि दोनों विधियों का क्या करना है, सचित्र वर्णन करना है। किसकी किसकी? चाहे हम बात करें ओस्टवाल्ड विधि की, चाहे हम बात करें किसकी बेटा, आइड विधि। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हम लोग के एग्जाम में ज्यादातर पूछा जाता है, ओस्टवाल्ड विधि। कॉपी निकाल लीजिए ओस्टवाल्ड विधि के लिए। क्या है, इसमें अमोनिया गैस वायु से, अमोनिया गैस वायु से ऑक्सीकृत होकर नाइट्रिक ऑक्साइड बनाती है। क्या बना दी? अमोनिया गैस वायु से क्रिया कर कर सबसे पहले क्या बनाएगी? Nitric oxide. उसके बाद अगर हम थोड़ा सा और आगे चले तो हम लोग क्या देते हैं, पुनः ऑक्सीकृत होकर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड देती है। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड देती है। या जल से क्रिया करके नाइट्रिक अम्ल में परिवर्तित हो जाती है, परिवर्तित हो जाती है। देखिए बेटा, हमसे कह रहा है कि सबसे पहले हम लोग के पास था अमोनिया गैस, जो वायु से प्लेटिनम उत्प्रेरक की उपस्थिति में क्रिया करके बन जाएगी नाइट्रिक ऑक्साइड और साथ ही साथ निकलेंगे जल के वाष्प। उसके बाद यह पुनः ऑक्सीजन से ऑक्सीकृत होकर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाएगी। अब हम लोग के पास नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की क्रिया अगर हम जल से करा दें तो हमें मिल जाएगा जो हमें चाहिए। क्या क्या चाहिए? नाइट्रिक अम्ल। यह है इसका समीकरण। जल्दी से इसको कॉपी कर लीजिए, समझ में आया तो क्लियर सर करिएगा, अगर कोई डाउट्स है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा। ठीक है, हमसे क्वेश्चन कह रहा है चित्र। अगर हम बात करें ओस्टवाल्ड विधि का चित्र, तो मेरे बच्चों को याद होगा पिछली क्लास में हमने इसके चित्र को ड्रॉ किया था, लेकिन फिर भी अगर आपको वो चीज ना समझ में आए तो आज की क्लास में हम फिर उसको बता दे रहे हैं। आप बिल्कुल ध्यान से मन लगाकर इसको देखिए और आपके कोई भी डाउट्स होगा तो मुझे जरूर बताइएगा। फास्ट फास्ट, थोड़ा सा लाइन मेरा टेढ़ा बन सकता है, आप कोशिश करिएगा अच्छे से देखकर बनाइएगा। इसको कहते उत्प्रेरक कक्ष, जहां पर हम गैसों को रखेंगे।
यहीं पे हम रखेंगे अपने इलेक्ट्रोडों को। ये उत्प्रेरक प्लेट है जिनका टेम्परेचर लगभग 700 से 800 डिग्री सेल्सियस होता है। गैसें जो है इन्हीं में परिवाहित होंगी। इसमें हम अमोनिया के साथ वायु प्रवाहित करेंगे। <coughs> ये हमारी प्लेटिनम की जाली है, इसे कहिएगा क्या? उत्प्रेरक कक्ष। अब ये यहाँ से होता हुआ चला जाएगा ऑक्सीकारक टावर में, जिसको कहते हैं ऑक्सीकारक टावर। बना लीजिए भाई, जिसमें आपको बता रहे थे कि जो नाइट्रस ऑक्साइड है वो ऑक्सीजन से क्रिया कर कर परिवर्तित होकर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाएगा। यहाँ के बाद इसको इकट्ठा कर लेंगे हम किसमें? जल के द्वारक में। फास्ट फास्ट, यहाँ से हम जल की बूंदें प्रवाहित करेंगे। इसमें रख लेंगे क्वार्ट्ज के टुकड़े और यहाँ पे एकत्रित कर लेंगे हम HNO3। ये हमारा क्वार्ट्ज का टुकड़ा हो जाएगा। यहाँ से शेष गैस से बाहर निकल आएँगे। बताइए इस लाइन में कोई दिक्कत? बहुत इजी है, अगर आप छोटी-छोटी चीजों को याद रखेंगे तो 100% आपके Board Exams में आपके मार्क्स बहुत अच्छे आएँगे। बस चीजों को आप याद करना सीखिए, ठीक है। हमने क्या पाया? हमने पाया कि किस प्रकार अगर देखा जाए देखिए बेटा, क्वेश्चन कह रहा था हमसे कि अगर हम बात करें अपने हैबर विधि की, तो हैबर विधि में अमोनिया गैस का निर्माण देखा। उसके बाद हम लोग बात किए ओस्टवाल्ड विधि की। ओस्टवाल्ड विधि में बकलैंड विधि और किसको देखा, आर्कलाइट को। तो चलिए आज का इतना ही, thank you so much. Next class में हम आगे की बात करेंगे।